दोस्तों नमस्कार, ये जो पौधा आप देख रहे हैं यह mini chandni का पौधा है और आज मैं आपको बताऊंगा इसको आप अपने घर पर ही किस तरीके से इसका नया बेबी प्लांट आप बनाएंगे। दोस्तों आपके पास एक यदि पौधा है तो आप उससे मतलब कि बहुत सारा पौधा बना सकते हैं। आप देख सकते हैं हम यहाँ पर पौधा दोस्तों लगाए हुए हैं। ये mini chandni का पौधा है, जो छोटा वाला देख रहे हैं, छोटा छोटा पत्ता है, तो ये mini chandni है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर और भी एक वैरायटी है जो आपको हम दिखाएंगे। देखिए ये वाला भी एक ठो वैरायटी है chandni का। तो दोस्तों अभी इसका ज़्यादा दिन नहीं हुआ, मान लीजिए पाँच से छः दिन हुआ हम इसको पॉट के अंदर में हम लगाएं कटिंग द्वारा ग्रो करके। तो दोस्तों वीडियो पर आप बने रहिए, मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर कि किस तरह से कटिंग किया जाता है और इसको नया बेबी प्लांट ग्रो किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर जितना भी पौधा आप देख रहे हैं, यहाँ पर हम इसको आप देख रहे हैं जो पौधा इसी द्वारा कटिंग करके इसको तैयार किया गया है। तो दोस्तों आपके पास यदि पौधा है तो आप उससे कटिंग करिए, या मान लीजिए कोई आसपास में ब्रांच है, किसी का पौधा है तो उसमें मान लीजिए होता है बहुत सारा पौधा था जो मिट्टी में रहता है तो बहुत सारा उसमें ब्रांच एक्स्ट्रा कुछ निकला हुआ रहता है, तो उसमें से आप कटिंग करके आप आसानी से पौधा आप बना सकते हैं। दोस्तों इसके कुछ बीमारी के बारे में हम आपको बोल दें, इसको आप देखेंगे बरसात के मौसम में कोई भी आपका जो chandni का प्लांट होता है, मिनी हो या मान लीजिए कोई भी हो वैरायटी बड़ा हो, तो उसमें देखिए इस तरीके का कीड़ा लगता है उसके अंदर। और यहाँ पर देखिए कीड़ा चल रहा है दोस्तों, एक आ किया खा करके देखिए वहीं पर पूरा मतलब कि इसका जो झिल्ली कर दिया, मतलब पत्ता जो है पूरा एक परत पूरा ही खा गया है। और देखिए इसको पूरा अटैक किस हिसाब से करता है, इसको पूरा मतलब रोल कर देगा, गोल कर देगा, उसी के अंदर में छुप के रहेगा और पौधा को खाते रहेगा। कि आप दिन में भी देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, आपको मालूम होगा कि पत्ता ये मुड़ा हुआ है, मुड़ा हुआ है दोस्तों, किंतु पत्ता मुड़ा हुआ है किस कारण से मुड़ा हुआ है आप जब भी देखेंगे chandni plant के ऊपर एक कीड़ा इसी तरीके से अटैक करता है। और हम जो दोस्तों लिए हैं ये इंसेक्टिसाइड है, इसको बोलते हैं फर्स्ट माइट फिफ्टी परसेंट। दोस्तों फर्स्ट माइट फिफ्टी परसेंट इसमें देने से भी बहुत अच्छा होता है, हमारा पौधा सही हो जाता है। इसके पहले भी हम दिए हैं तो इसमें बहुत अच्छा काम होता है। इसको आपको एक लीटर पानी में मात्र दो ग्राम लेना है और आपके पास यदि दो लीटर का डब्बा है तो उसमें आपको चार ग्राम लेना है। दोस्तों ये हमारा दो लीटर का डब्बा है, इसमें हम लिए चार ग्राम लिए और इसको हम लेकर के इसके ऊपर पूरा अच्छा से स्प्रे करेंगे तो ये हमारा पौधा दोस्तों अभी आज यदि हम स्प्रे कर दे रहे हैं तो आप देखेंगे दो से तीन दिन में इसका जो पत्ता का बीमारी है बिल्कुल ही हट जाएगा। और इसका जो मान लीजिए जो ये कीड़ा जो आया है, यदि बाई चांस अगल बगल में डीम भी अंडा भी दिया होगा आसपास में तो अंडा वो सारा हट जाएगा और जो कीड़ा भी होगा वो भी हट जाएगा यहाँ से। दोस्तों और भी पत्ता में है, यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं। ये तो मतलब कि एक बार पकड़ने से आप देखेंगे एक दिन में थोड़ा खाया, दूसरा दिन में देखेंगे और उसका डबल खाने शुरू कर दिया, मतलब बहुत ही ज़बरदस्त इसके ऊपर अटैक करता है दोस्तों। क्योंकि हम देखें हमारा जो मिट्टी में जो chandni का प्लांट लगा हुआ है उसमें भी ये रोग लगा हुआ था, तो उसको हम देखें कि मतलब एक दिन में देखें कि मतलब थोड़ा ही लगा हुआ है, दूसरा दिन में देख रहे हैं कि पूरा आधा से भी बेसी खा गया।
तो दोस्तों इस तरह से कीड़ा सब लगा हुआ था, तो हम उसके ऊपर इसी मेडिसिन को हम फसमाइट फिफ्टी परसेंट को हम इसके ऊपर पूरा स्प्रे किए दोस्तों। तो एक दिन स्प्रे करने के बाद देखें आधा से बेसी ठीक हो गया और ठीक पाँच दिन बाद और फिर हम स्प्रे किए तो जिससे कि हमारा पौधा बिल्कुल ही सही हो गया। और देखें दोस्तों अभी हमारा जो नया प्लांट लगा इसके ऊपर भी सेम वही जो कीड़ा है फिर इसके ऊपर अटैक कर दिया। तो दोस्तों इसके ऊपर हमको दवा देना बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए हम दवा इसमें दे रहे हैं। तो इसलिए हम आपको दोस्तों वीडियो शेयर कर दिए कि आप लोग का भी पौधा में यदि ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो आप देखेंगे पत्ता यदि रोलिंग हो रहा है, इसे घूम रहा है, पत्ता मुड़ रहा है या पत्ता पीला हो रहा है, ज़्यादा पत्ता माने वाइट वाइट हो रहा है, तो दोस्तों उसको बहुत ही ज़रूरी है। इसके ऊपर कोई भी आपके पास इंसेक्टिसाइड है, आपके पास यदि टाटा टाइफगोर हो या मान लीजिए कोई भी प्रकार का इंसेक्टिसाइड या नीम ऑयल हो, तो आप उसको अवश्य इसको मतलब कि स्प्रे करिए, जिससे कि आपका पौधा बिल्कुल सही हो जाए। दोस्तों होता क्या, कभी कभी ज़्यादा रहता है कीड़ा का हमला तो उसके ऊपर आपको एक बार दे करके फिर चार पाँच दिन बाद फिर उसको दीजिए, तो एक से दो बार देने के बाद दोस्तों बिल्कुल ही सही हो जाता है। इस पौधे के ऊपर हम जो दे रहे हैं इसके ऊपर लगभग पाँच से छः दिन पहले हम दिए थे, किंतु ये हमारा जो बेबी प्लांट था ये तो अभी मतलब अभी पाँच दिन आगे पहले हम लगाए हैं, तो ये था दूसरे जगह पर, तो वहाँ से हम इसको दोस्तों ला करके यहाँ पर लगाएँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों इसी जगह से हम उसको लेकर के वहाँ लगाए थे उस पौधे को, और हम आपको दिखा देंगे दोस्तों किस तरीके से मतलब आपको कटिंग हम किया जाएगा और कटिंग का मान लीजिए नियम क्या है उसके बारे में हम आपको बोल दें। आपके पास यदि ब्रांच है इस पर इस तरह के, तो उसमें से आप लेकर के कट करिए और कट करके दोस्तों बनाइए। वो चाहे mini chandni हो या मान लीजिए बड़ा वाला chandni हो, तो आपको आसानी से हो जाएगा। बरसात के मौसम में बहुत ही आसानी से कटिंग हो जाता है ग्रो। और कितना बड़ा दोस्तों कटिंग इसको लेना है, आपको पाँच से सात इंच का इसका डाल ब्रांच करना है इसको कटिंग, और कटिंग करने के बाद में इसको आप कटिंग को लगाइए। दोस्तों यहाँ पर हम आपको पहले रिजल्ट दिखाएंगे कि रिजल्ट हमारा किस तरह से अच्छा हुआ या ख़राब हुआ, आपको दिखाएंगे। दोस्तों ये वाला देखिए, ये वाला थोड़ा बड़ा वाला है chandni, तो ये वाला भी अच्छा ही हुआ, इसमें जड़ आ चुका है। और इसको जड़ आने में समय जो लगता है लगभग एक महीना का समय लगता है, एक महीना या मान लीजिए पैंतीस दिन तक लगता है और बहुत ही अच्छा जड़ आ जाता है। दोस्तों कटिंग आपको यदि मान लीजिए फरवरी महीना में कर रहे हैं बसंत ऋतु में, तो उस समय भी बहुत ही अच्छा हो जाता है कटिंग। आपको मान लीजिए बरसात के मौसम में समय नहीं मिला, आप नहीं कर पाए, तो फिर आप नेक्स्ट जो करेंगे तो आप फरवरी महीना पाँच से सात तारीख के अंदर में आप कटिंग कर लीजिए। तो आपको दोस्तों फरवरी महीना के अंदर में या मार्च के स्टार्टिंग में आप देखेंगे लगभग तीस से पैंतीस दिन लगता है इस कटिंग को इतना अच्छा जड़ लाने में। और बरसात के मौसम में दोस्तों थोड़ा जल्द ही आ जाता है, मतलब आपको बहुत ही जल्द ग्रो होता है, किंतु बसंत ऋतु में थोड़ा समय हो सकता है पाँच सात दिन बेसी लगता है, किंतु हो जाता है उस समय भी बहुत अच्छा होता है दोस्तों, क्योंकि हम उस समय भी कटिंग किए हुए थे।
और हम आपको दिखा दें दोस्तों किस तरह से इसको आप कट करेंगे। कैंची लेंगे या ब्लेड लेंगे या चक्कू लेंगे तेज़ धार वाला, आपको पाँच से सात इंच का इस तरह से आपको ब्रांच को कट करना है। और जो दोस्तों नीचे की तरफ जो पत्ता होता है, पत्ता को इसको हटा देना पड़ता है, क्योंकि पत्ता यदि रहेगा तो मिट्टी के अंदर जाएगा, सड़न पैदा करेगा, तो आपका पौधा ख़राब हो सकता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि नीचे की तरफ जितना भी पत्ता है उसको हटा दीजिए और ऊपर की तरफ जो पत्ता रहता है उसको रहने दीजिए। और दोस्तों इसको जैसे मान लीजिए हम कटिंग कर रहे हैं, कटिंग करने के बाद में इसको कुछ रूट हार्मोन्स लगाने पड़ता है। आपके पास यदि रूट हार्मोन्स नहीं है तो आपके पास यदि एलोवेरा का यदि पत्ता है तो एलोवेरा का थोड़ा सा कट करिए, छोटा पत्ता एक ठो, और उसको एलोवेरा जो जेली होता है उसको इसको जहाँ आप कट किए हैं उसी देखिए हम आपको दिखा रहे हैं। इस तरह से दोस्तों आपको जो एलोवेरा जेली है उसको लगा करके आपको बालू के अंदर में या मिट्टी के अंदर में आपको लगा देना है। होता है क्या दोस्तों, इसको कटिंग करने के लिए मान लीजिए सिर्फ मान लीजिए मिट्टी में आप दे रहे हैं तो मिट्टी में देने से आपको मतलब ख़राब होने का संभावना रहता है। आप यदि बरसात के मौसम में इसको यदि शेड में रख रहे हैं और सूखा मिट्टी है तो उसमें आप लगाएंगे तो वो शेड में रख रहे हैं, आप अपना हिसाब से पानी दे रहे हैं तब तो हो जाएगा। किंतु आप यदि खुला आसमान में रख रहे हैं और बारिश हो रहा है, जब तब बारिश हो रहा है तो वो पानी जम करके दोस्तों ख़राब हो जाता है कटिंग। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप क्या करें, अस्सी परसेंट लगभग बालू लीजिए, बीस परसेंट मिट्टी लीजिए, उसको अच्छा से मिलाइए और अच्छा से मिला करके उसमें आप कटिंग को लगाएंगे तो आपका कटिंग जो है आसानी से हो जाएगा, वो ख़राब नहीं होगा, पानी इसके अंदर ज़रूरत से ज़्यादा नहीं ठहरेगा। और आप जो कटिंग लगाएंगे दोस्तों कहाँ पर लगाएंगे, इसको जो जगह है ज़मीन का जो सतह है उससे थोड़ा सा ऊंचा होना चाहिए, क्योंकि इसके जगह पर मान लीजिए पानी यदि जमेगा, बरसात का पानी जमेगा तो इसका कटिंग मतलब कि पूरा ख़राब हो जाएगा, सड़ जाएगा वो, फिर आपको ग्रो नहीं होने सकेगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि इसको आप थोड़ा सा ऊंचा जगह पर लगाइए। और देखिए कि बीच बीच में जैसे बारिश रुक गया, पाँच सात दिन बारिश रुक गया, तो आपको क्या करना है, थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर पानी यहाँ पर हल्का इसके ऊपर पानी दे देना है। और यदि मान लीजिए बारिश हो रहा है तो फिर पानी देने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आपका कटिंग जो है लगभग तीस से पैंतीस दिन में बहुत ही अच्छा रेडी हो जाएगा और उसको आप आसानी से लगा देंगे। दोस्तों अभी हम आपको वीडियो शेयर कर रहे हैं, अभी आप यदि कटिंग लगा रहे हैं तो अभी आपको बहुत ही अच्छा समय है। और ये बालू देखिए दोस्तों, यहाँ पर बालू इसमें लगभग अस्सी परसेंट बालू है, बीस परसेंट मिट्टी है। इसको हम मिला करके इसमें लगाए हैं। बहुत सारा कटिंग होता है जो कि मिट्टी और बालू मिला करके लगता है। बहुत सारा कटिंग होता है दोस्तों जो कि सिर्फ बालू में होता है। जैसे मान लीजिए डालिया का जो पौधा का अगर कटिंग करेंगे तो आपको सिर्फ बालू में करने होगा, नहीं तो ख़राब हो जाएगा। ऐसा बहुत सारा होता है जो कि बालू में करना पड़ता है। और दोस्तों हम आपको जैसे दिखा रहे हैं उसी तरह से आपको कटिंग लगाना है। आपको लगा जैसे कटिंग नीचे दे करके दबा देना है थोड़ा। और जैसे हम आपको दोस्तों तरीका बोल दिए वही तरीका में आपको इसको बारिश नहीं हुआ तो थोड़ा थोड़ा पानी दे देंगे। और रखना है कहाँ, छाया जगह पर। इस कटिंग को छाया जगह पर रखिए तो हो जाएगा। दोस्तों हमको उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आ चुका होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप कमेंट करेंगे वीडियो आपको कैसा लगा।